Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम एक बार फिर से बात करेंगे LIC के IPO के बारे में, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। तो इससे रिलेटेड कुछ Interesting Facts के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे, जैसे कि क्या LIC दुनिया का सबसे बड़ा IPO बन सकता है। इसके अलावा Market Capitalization के हिसाब से अगर बात की जाए तो क्या ये दुनिया की सबसे बड़ी Insurance company बन सकती है। और इसके अलावा ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या Market Capitalization के हिसाब से भारत की ये क्या सबसे बड़ी कंपनी बन सकती है या नहीं। तो इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि क्या LIC लिस्टिंग के टाइम पे दुनिया का Largest IPO बन सकता है या नहीं, तो उसके लिए अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट LIC में अपना पाँच परसेंट स्टेक बेच करके पैंसठ हजार करोड़ रुपए रेस करने का प्लान कर रही है। और अगर इसको यूएस डॉलर में कन्वर्ट किया जाए, आज की अगर हम करेंसी कन्वर्जन लगाएँ जो कि 74.7 है, तो उस हिसाब से लगभग 8.7 बिलियन यूएस डॉलर LIC के IPO से रेस किया जा सकता है। और अगर इसको हम कंपेयर करें कि क्या इससे ये दुनिया का सबसे बड़ा IPO बन सकता है, तो उसका आंसर होगा नहीं, क्योंकि सबसे ज्यादा जो पैसा रेस किया गया था IPO के थ्रू वो था Saudi Aramco से। ये सऊदी अरब की एनर्जी कंपनी है जिससे कि 25.6 बिलियन यूएस डॉलर में रेस किया गया था। दूसरे नंबर पे आती है अलीबाबा, जिससे कि 21.77 बिलियन रेस किया गया था। ये चाइना का अमेजॉन बोल सकते हैं। तीसरे नंबर पे आती है चाइना की 21.35 बिलियन के साथ सॉफ्ट बैंक कॉर्पोरेशन, जो कि एक कम्युनिकेशन कंपनी है। चौथे नंबर पे एनटीटी मोबाइल जापान की 18.1 बिलियन यूएस डॉलर उससे रेस किए गए थे। पांचवें नंबर पे क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड जो ट्रांजैक्शन को प्रोसेस करती है वीजा, इससे 17.86 बिलियन यूएस डॉलर रेस किए गए थे। छठे नंबर पे हांगकांग की इंश्योरेंस और इन्वेस्टमेंट कंपनी है एआईए, 17.78 बिलियन इससे रेस किए गए थे। सातवें नंबर पे इटली की जो पावर कंपनी है E N E L S P A, इससे 16.45 बिलियन रेस किए गए थे। आठवें नंबर पे हमारी मेटा यानी कि फेसबुक आती है 16.01 बिलियन। नौवें नंबर पे यूएस की जनरल मोटर्स 15.77 बिलियन के साथ, और दसवें नंबर पे आता है चाइना का आईसीबीसी बैंक, जिससे कि 13.96 बिलियन रेस किए गए थे। तो इस हिसाब से अगर LIC का स्टेक बेच करके इंडियन गवर्नमेंट 8.7 बिलियन रेस करती है तो ये टॉप 10 में भी IPO में अगर Largest IPO की बात करें तो LIC का IPO टॉप 10 में भी नहीं आएगा।
और अब अगर बात की जाए कि क्या LIC लिस्टिंग के बाद दुनिया की Largest Insurance company बन सकती है या नहीं, तो उसके लिए अगर हम LIC के कैलकुलेशन देखें तो पाँच परसेंट स्टेक बेच करके सरकार पैंसठ हजार करोड़ रुपए इससे रेज कर रही है। उस हिसाब से अगर इसकी हंड्रेड परसेंट की वैल्यूएशन लगाई जाए तो अगर इसकी लिस्टिंग इशू प्राइस पे होती है तो इसका जो Market Capitalization होगा वो तेरह लाख करोड़ हो सकता है, जो कि यूएस डॉलर टर्म्स में बात की जाए तो 173 बिलियन हो सकता है। लेकिन ज्यादातर जानकार मान रहे हैं कि जो LIC का, LIC की जो लिस्टिंग है वो प्रीमियम पे होगी और LIC लिस्टिंग के बाद लगभग 22 लाख करोड़ तक इसका Market Capitalization हो सकता है, जो कि उस हिसाब से अगर यूएस डॉलर में देखें तो 293 बिलियन होगा। तो क्या इस, अगर इसका Market Capitalization 293 बिलियन होता है तो क्या ये दुनिया की Largest Insurance company बन सकती है? तो उसका आंसर है नहीं, क्योंकि पहले नंबर पे UnitedHealth है जो कि 440 बिलियन से भी ज्यादा यूएस डॉलर में उसका Market Capitalization है। तो उस हिसाब से LIC का अगर Market Capitalization 293 बिलियन भी होता है, जो कि हायर साइड पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है, तो भी ये पहले नंबर की Insurance company नहीं बन सकती। हालाँकि ये दूसरा नंबर गेन कर सकती है, क्योंकि दूसरे नंबर पे है पिंग एन इंश्योरेंस, चाइना की Insurance company, जिसका कि Market Capitalization 155 बिलियन है। तो यहाँ पे LIC दूसरा नंबर यहाँ पे हासिल कर सकती है अगर इसकी लिस्टिंग 173 बिलियन से लेकर के 293 बिलियन के बीच में होती है। इसके अलावा अगर कुछ और टॉप Insurance companies की बात की जाए दुनिया की, तो हांगकांग की एआईए जो कि 136 बिलियन के आसपास जिसका Market Capitalization है, चौथे नंबर पे चाइना लाइफ इंश्योरेंस, पाँचवें नंबर पे यूएस की एंथम, छठे नंबर पे जर्मनी की अलायंस, सातवें नंबर पे स्विट्जरलैंड की शब, आठवें नंबर पे यूएसए की मार्श एंड मैकलिनन कंपनीज, नौवें नंबर पे अगेन यूएसए की सिग्ना और दसवें नंबर पे आती है फ्रांस की एक्सा, जिसका कि जो Market Capitalization है लगभग 73 बिलियन है। तो डेफिनेटली दुनिया की सबसे बड़ी Insurance company नहीं बन पाएगी LIC इवन लिस्टिंग के बाद भी। लेकिन अगर भारत की बात की जाए तो डेफिनेटली ये सबसे बड़ी Insurance company बनेगी, क्योंकि एचडीएफसी लाइफ जो कि सबसे बड़ी Insurance company है लिस्टेड अगर कंपनीज की बात की जाए, जिसका कि Market Capitalization लगभग 16.69 बिलियन है, तो उससे डेफिनेटली ये बहुत बड़ी कंपनी बनेगी। और एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस जिसका कि 15.38 बिलियन का Market Capitalization है, और आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जिसका कि Market Capitalization 8.42 बिलियन का है। ये टॉप Insurance companies है, तो इसमें नंबर वन LIC बन जाएगी लिस्टिंग के बाद। और अब अगर बात की जाए कि क्या LIC भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन सकती है, तो आज की डेट में जो भारत की सबसे बड़ी कंपनी है वो है Reliance Industries, जिसका कि मार्केट कैपिटलाइजेशन 219 बिलियन है। तो इशू प्राइस पे अगर इसका शेयर लिस्ट होता है तो तो ये रिलायंस से पीछे रहेगी, लगभग 170 बिलियन के आसपास इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन होगा। लेकिन अगर इसकी लिस्टिंग प्रीमियम पे होती है, जैसा कि ज्यादातर जानकार मान रहे हैं, और ये 293 बिलियन या 219 बिलियन से ऊपर अगर ये लिस्ट होती है तो उस टाइम पे ये भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन सकती है मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.